So hey guys welcome back to another new video. आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है आप लोगों के लिए, अगर आप लोग Pi network पे माइन करते हो, क्योंकि इस वीडियो पे हम बात करेंगे Pi network का withdrawal प्रोसेस के बारे में। अपने pi coin को सेल करके बैंक पे विड्रॉ लेने तक का कंप्लीट प्रोसेस मैं आप लोगों को इस वीडियो पे बताने वाला हूँ। ऑल्दो मैंने एक और वीडियो विड्रॉ रिगार्डिंग बना रखा है जहाँ पे आप लोगों ने काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स दिया है, लगभग पचास हज़ार से भी ज़्यादा लोग वो वीडियो को देख चुके हैं। तो ये वीडियो पे हम कोशिश करेंगे कि और भी अच्छे तरीके से आपको मैं पूरा प्रोसेस समझा पाऊँ। ऑलराइट, जैसे कि आप लोगों को पता है कि अभी तक Pi network का ओपन मेननेट लॉन्च नहीं हुआ है, यानी कि अभी के टाइम पे हम pi coin को किसी भी exchange पे ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं। लेकिन आपको पूरा प्रोसेस जानना बहुत जरूरी है ताकि जब भी पाई का ओपन मेननेट लॉन्च हो तो आप अपने pi coin को सेल करके बैंक पे विड्रॉ कर पाओ। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस हम लोग जान लेते हैं। ओके, तो आप में से ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो ये सोचते हैं कि जो पाई हम माइन कर रहे हैं, जो Pi network के एप्लीकेशन पे सबसे ऊपर हमें पाई शो होते हैं, वो पाई को हम डायरेक्टली सेल कर पाएंगे आने वाले टाइम पे। तो देखिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, काफ़ी सारा प्रोसेस होते हैं जो आपको कंप्लीट करना पड़ेगा, तभी जाके आप अपने pi coin को सेल कर पाओगे या फिर विड्रॉ कर पाओगे। सबसे पहला प्रोसेस के बारे में अगर बात करें तो वो है केवाईसी। सबसे पहले तो आपको केवाईसी कंप्लीट करना पड़ेगा। अगर आपका केवाईसी अप्रूव होता है देन आपको नेक्स्ट एक और प्रोसेस कंप्लीट करना पड़ेगा जो कि है मेन नेट चेकलिस्ट। केवाईसी के बारे में उम्मीद करता हूँ सभी को आप लोगों को पता है कि नॉर्मल सा आपका जो है डॉक्यूमेंट वगैरह आपको यहाँ पे वेरीफाई करना पड़ता है। पाई कोर टीम ये देखना चाहता है कि जो पाई अकाउंट से आप माइन कर रहे हो वो अकाउंट आपका ही है या नहीं। तो अभी तक अगर आप सिर्फ माइन कर रहे हो तो केवाईसी अपना जरूर कर लीजिए। किस तरीके से केवाईसी किया जाता है उसका वीडियो मैं ऑलरेडी बना रखा हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन पे ऊपर आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगा। वो वीडियो देख करके स्टेप बाय स्टेप अपना केवाईसी कंप्लीट कर लीजिए। और अगर अभी के टाइम पे आप केवाईसी के लिए एलिजिबल नहीं हो तो पेशेंस के साथ आपको माइन करते रहना, डेफिनेटली एलिजिबल हो जाओगे। ओके, जैसे ही आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाता है उसके बाद जो प्रोसेस आपको करना पड़ता है वो है mainnet checklist. Mainnet checklist complete करना भी मैंडेटरी है सभी लोगों के लिए। मेननेट चेकलिस्ट कंप्लीट करने के लिए आपको मेननेट इन्फो पे क्लिक करना है। उसके बाद नीचे तरफ स्क्रॉल डाउन करोगे तो मेननेट चेकलिस्ट का एक ऑप्शन मिलता है। जैसे उस पर क्लिक करोगे टोटल वहाँ पे आपको एट स्टेप मिलते हैं। एट स्टेप में से आपको सेवन स्टेप जो है मैनुअली कंप्लीट करना पड़ता है और जो लास्ट वाला स्टेप होता है वो कोर टीम के द्वारा ऑटोमेटिकली किए जाते हैं। मेननेट चेकलिस्ट भी कैसे कंप्लीट करते हैं इसके ऊपर भी मैं ऑलरेडी वीडियो बना रखा हूँ, जहाँ पे काफ़ी सारे लोगों ने वो वीडियो देख करके जो अपना मेननेट चेकलिस्ट कंप्लीट किया है। तो वो वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन पे और आई बटन पे दे दूंगा, जरूर देख लेना। और अभी तक अगर वो प्रोसेस नहीं किया है तो डेफिनेटली कर लेना। मैं आप लोगों को शॉर्ट में बता देता हूँ कि मेननेट चेकलिस्ट क्या है और ये क्यों पूरा करना जरूरी होता है। देखो, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि मेननेट चेकलिस्ट में टोटल एट स्टेप रहते हैं और सेवन स्टेप आपको कंप्लीट करना पड़ता है। ठीक है, अगर हम ये सेवन स्टेप्स के बारे में बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे आपको पाई ब्राउजर एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ता है। अगर सेकंड स्टेप के बारे में बात करें तो वो है वॉलेट क्रिएट करना। जो पाई ब्राउजर एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करते हो उसको ओपन करोगे तो वहाँ पे एक वॉलेट का ऑप्शन मिलेगा, उस पर जाके सिंपली आपको वॉलेट क्रिएट करना होता है। अगर थर्ड स्टेप के बारे में बात करें तो ये है कि जो वॉलेट आपने क्रिएट किया है उसी को आपको यहाँ पे कंफर्म करना होता है। जो वॉलेट आप कंफर्म करोगे उसी वॉलेट पे आपका ट्रांसफरेबल पाई जो है ट्रांसफर किए जाएंगे। अगर फोर नंबर स्टेप के बारे में बात करें तो वो है लॉकअप कॉन्फ़िगरेशन करना। इस स्टेप पे बेसिकली आपको आपके कुछ परसेंट पाई जो है एक लिमिटेड टाइम के लिए लॉक करना रहता है, जिसको हम लोग स्टेकिंग भी कहते हैं। आप में से काफ़ी सारे लोगों ने ये स्टेप ऑलरेडी कंप्लीट कर रखा होगा या फिर बाय डिफॉल्ट आपको वहाँ पे कंप्लीट शो हो रहा होगा। लॉकअप कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर मैंने एक सेपरेटेड वीडियो भी बनाया है, वो वीडियो भी आप लोग चेक कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा। ओके, अगर बात करें नंबर फिफ्थ और सिक्स नंबर स्टेप के बारे में तो फिफ्थ नंबर स्टेप पे है केवाईसी अप्लाई करना। जैसे आप केवाईसी प्रोसेस के लिए अप्लाई करते हो तो यहाँ पे आपको नंबर फिफ्थ स्टेप पे कंप्लीटेड शो होगा और उसके बाद जैसे ही केवाईसी का आपका रिजल्ट आ जाता है यानी कि अप्रूव हो जाता है, उसके बाद आपका नंबर सिक्स भी कंप्लीट हो जाएगा। ओके, अगर बात करें सेवन नंबर स्टेप के बारे में तो यहाँ पे बेसिकली आपको एक एक्नॉलेजमेंट साइन करना होता है। जैसे ये भी स्टेप आप कंप्लीट कर लेते हो उसके बाद पाई कोर टीम जो है कंप्लीट प्रोसेस आपका रिव्यू करते हैं और यहाँ पे केवाईसी आपका देखा जाता है फिर से। उसके बाद जो भी स्टेप्स आप कंप्लीट करते हो सेवन नंबर तक वो सभी रिव्यू किया जाता है। रिव्यू करने के बाद सभी प्रोसेस अगर सही पाया जाता है तो आपके वॉलेट पे आपका ट्रांसफरेबल पाई ट्रांसफर कर देते हैं। और मेननेट चेकलिस्ट में अगर लास्ट वाला स्टेप आपका कंप्लीटेड शो हो रहा है that means कि आपका वॉलेट पे पाई माइग्रेट हो चुका है। ओके, उम्मीद करता हूँ इतना तक आप समझ चुके होंगे कि यहाँ पे सबसे पहले आपको केवाईसी कंप्लीट करना पड़ेगा, उसके बाद मेननेट चेकलिस्ट कंप्लीट करना पड़ेगा। अभी आपको आगे का प्रोसेस भी बिल्कुल ध्यान से समझ लेना है। तो जैसे आपका मेननेट चेकलिस्ट का सभी स्टेप्स कंप्लीट हो जाता है यानी कि मेननेट माइग्रेशन कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद आपको पाई ब्राउजर ओपन करके वॉलेट लॉगिन कर लेना पड़ेगा। अपना वॉलेट लॉगिन करते ही आपका पाई आपके एड्रेस पे जो है आपको देखने को मिल जाएंगे। वॉलेट लॉगिन करने के बाद एक और चीज आपको देखना है, यहाँ पे दो वॉलेट होते हैं बेसिकली, एक टेस्ट नेट और एक मेन नेट का। टेस्ट नेट में जो भी हंड्रेड पाई आपको शो हो रहे हैं वो सिर्फ टेस्ट करने के लिए दिए जाते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली आपको उस पर क्लिक करना है और मेन नेट सिलेक्ट कर लेना है। मेन नेट पे जो पाई आपको दिखते हैं वही आपका मेन पाई है, उसी को जो है आप ट्रांसफ़र कर सकते हो किसी को भी, या फिर आने वाले टाइम पे जब भी exchange पे लिस्ट होगा तो तब आप exchange पे भी उसको ट्रांसफ़र कर सकते हो। ऑलराइट, तो गाइस जैसे ही आपके एड्रेस पे आप अपने पाई को रिसीव कर लेते हो उसके बाद भी आपको एक प्रोसेस कंप्लीट करना होता है। वो प्रोसेस है आपके पाई को अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफ़र करना। अब वो कैसे करते हैं तो यहाँ पे देखोगे तो हिस्ट्री और माइग्रेशन दो ऑप्शन आपको मिलता है। आपको बेसिकली माइग्रेशन पे क्लिक करना है तो यहाँ पे सभी पाई आपको देखने को मिल जाएंगे। जो पाई आपने लॉक किया है वो भी आपको यहाँ दिखेंगे, जो पाई आपका अनलॉक है वो भी यहाँ पे आपको दिख जाएंगे। तो माइग्रेशन पे जा करके आपको मूव के बटन मिल जाएंगे आपके पाई के पास में, उस पर आपको क्लिक करना है और अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफर कर लेना है। कैसे अपने पाई को अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफर करते हैं इसके ऊपर भी मैं ऑलरेडी वीडियो बना रखा हूँ, डिस्क्रिप्शन पे उसका भी लिंक आपको मिल जाएगा। एक चीज़ ध्यान देना, यहाँ पे जो है अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफ़र करने के लिए एक पेंडिंग पीरियड रहता है जो कि 14 डेज का।
का
जैसे आपके पाई आपके वॉलेट एड्रेस पे आ जाता है उसके 14 दिन के बाद जो है वो पाई को आप मूव कर सकते हो अवेलेबल बैलेंस पे। एक और चीज़, सभी पाई को आप एक साथ में अवेलेबल बैलेंस पे मूव नहीं कर सकते हो।
जो
पाई आपका अनलॉक रहेगा, आप सिर्फ उसी को अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफर कर सकते हो। और बाकी के जो लॉक पाई है जो आपने लॉकअप कॉन्फ़िगरेशन पे लॉक किया था, तो बेसिकली जो टाइम के लिए आपने लॉक किया था वो टाइम कंप्लीट होने के बाद ही वो पाई अनलॉक होता है। उसके बाद ही आप वो पाई को भी जो है अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफर कर पाओगे। जैसे आप वो लॉक्ड पाई पे क्लिक करोगे तो नीचे आपको डेट भी दिख जाएगा कि कब जो है आपका वो पाई अनलॉक होने वाला है। टाइम पीरियड खत्म होने के बाद आपका वो लॉक्ड पाई को भी जो है आपको अवेलेबल बैलेंस पे मूव कर लेना है। ध्यान रखिए, बिना अवेलेबल बैलेंस पे मूव किए आप वो पाई को यूज नहीं कर पाओगे। स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हो मेरा ये वॉलेट है और मैंने जो है सभी पाई अपना अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफर कर लिया है। ओके, तो अभी मेन प्रोसेस समझ जाइए कि ओपन मेननेट लॉन्च होने के बाद जब एक्सचेंजेस पे पाई कॉइन लिस्ट होगा तब किस तरीके से हमें अपने पाई को जो है वो एक्सचेंज पे ट्रांसफर करना होगा।
तो
देखिए ये प्रोसेस बिल्कुल आसान होने वाला है। तो जैसे भी किसी भी एक्सचेंज पे पाई कॉइन लिस्ट होगा तो वो पर्टिकुलर एक्सचेंज पे सबसे पहले तो आपको अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। अकाउंट क्रिएट करने के बाद वहाँ पे आपको पाई का वॉलेट दिख जाएगा। आपको सिंपली पाई वॉलेट पे क्लिक करना है और रिसीव का जो एड्रेस मिलेगा वो एड्रेस को आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको फिर से अपने पाई वॉलेट लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करोगे उसके बाद देखोगे तो आप जो है नीचे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक सेंड और एक रिसीव का। आपको सिंपली सेंड पे क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे सबसे ऊपर आपको रेसिपेंट एड्रेस पूछा जाता है, तो यहाँ पे वो एड्रेस आपको डालना है जो एड्रेस आपने वो पर्टिकुलर एक्सचेंज में जाके पाई वॉलेट में जाकर के कॉपी किया था। वो एड्रेस डालने के बाद आपको उसके बाद अमाउंट सेलेक्ट करना पड़ेगा कि कितने अमाउंट आप ट्रांसफर करना चाहते हो। उसके बाद यहाँ पे फी ऑटोमेटिकली आ जाता है जो कि अभी के टाइम पे 0.01 आपको वहाँ पे शो होने वाला है। उसके बाद आपको सिंपली सेंड पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सेंड पे क्लिक करोगे इंस्टेंटली वो पाई आपके वॉलेट से डिडक्ट हो जाएंगे और वो एक पर्टिकुलर एक्सचेंज के पाई वॉलेट एड्रेस में क्रेडिट हो जाएंगे। क्रेडिट होने के बाद जो भी प्राइस चल रहा होगा एक्सचेंजेस पे उस प्राइस के अकॉर्डिंग जो है आपको अपने पाई कॉइन को सेल कर देना होगा आईएनआर पेयर पे। आईएनआर पेयर पे सेल करते ही जो अमाउंट आपका आएगा वो अमाउंट आपका जो है आईएनआर वॉलेट पे क्रेडिट हो जाएगा। उसके बाद सिंपली आईएनआर वॉलेट को ओपन करके जो भी अमाउंट है उसको आपको बैंक पे विड्रॉ लेना पड़ेगा। आप में से काफ़ी सारे लोगों को ये प्रोसेस थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा होगा, लेकिन टेंशन लेने की कोई भी बात नहीं है। जैसे पाई कॉइन किसी भी एक्सचेंजेस पे लिस्ट होता है तो सबसे पहले मैं आप लोगों को एक कंप्लीट प्रोसेस लाइव करके जो है दिखा दूंगा कि किस तरीके से आपको सेल करके विड्रॉ करना पड़ेगा। तो गाइज ये था पूरा प्रोसेस कि क्या क्या स्टेप आपको कंप्लीट करना पड़ेगा अपने पाई कॉइन को विड्रॉ करने के लिए। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल लगता है तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। और कुछ भी और आपको जानकारी चाहिए Pi network के बारे में तो कमेंट में जरूर पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई जरूर करने वाला हूँ। और इस वीडियो पे मैंने जो भी प्रोसेस आप लोगों को बताया सभी प्रोसेस का सेपरेट वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहां से जाके जरूर आप लोग चेक कर लेना। ऑल्सो Pi network का कंप्लीट प्लेलिस्ट आप लोगों को स्क्रीन पे शो हो रहा है, वहां से भी जाके आप जो है वीडियोस को देख सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से बहुत जल्द नेक्स्ट और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।